सवाल नंबर बारह, निम्नलिखित संख्याओं में कौन परिपूर्ण वर्ग है? देखिए टोटल पांच संख्या दिया हुआ है और इसमें कौन परिपूर्ण वर्ग है ये आपको चुन करके बताना है, ठीक है। तो इसको बनाने से पहले एक कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ देखिए, परिपूर्ण वर्ग होंगे यदि संख्या के इकाई अंक जीरो हो, एक हो, चार हो, पाँच हो, छः हो या नौ हो। अगर इसमें से कोई अंक किसी संख्या के इकाई स्थान पे है तो वो संख्या परिपूर्ण वर्ग होंगे, ठीक है। तो देखिए यह एक संख्या है तो इसका इकाई स्थान पे पाँच अंक है, ठीक है। देखिए पाँच है, इसका मतलब ये हुआ कि ये परिपूर्ण वर्ग है, ठीक है। दूसरा देखिए, यह एक संख्या है और इस संख्या का इकाई स्थान का अंक कितना है? देखिए इकाई स्थान पे अंक है छः, ठीक है। तो इसमें देखिए इकाई स्थान पे छः है, इसका मतलब कि ये संख्या परिपूर्ण वर्ग है। देखिए यह नियम होता है कि यदि किसी संख्या के इकाई स्थान पर जीरो हो या एक हो या चार हो या पाँच हो या छः हो या नौ हो तो वो संख्या परिपूर्ण वर्ग होते हैं, ठीक है। और एक और कॉन्सेप्ट होता है कि यदि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक दो, तीन, सात या आठ हो तो वो संख्या परिपूर्ण वर्ग नहीं होते हैं, ठीक है। अब देखिए तीसरा ऑप्शन में संख्या दिया हुआ है ग्यारह छियासठ सात, यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ग्यारह हजार छः सौ सड़सठ है। तो इसमें इकाई अंक कितना है? इकाई अंक सात है। तो देखिए अगर किसी संख्या का इकाई अंक सात हो तो वो परिपूर्ण वर्ग नहीं होते हैं, तो ये परिपूर्ण वर्ग नहीं है। देखिए इस संख्या का इकाई अंक आठ है, तो अगर इकाई अंक आठ है तो परिपूर्ण वर्ग नहीं होंगे, ये संख्या परिपूर्ण वर्ग नहीं है, ठीक है। फिर देखिए इसका भी आठ है तो ये भी परिपूर्ण वर्ग नहीं है। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्या में ये दो संख्या है जो परिपूर्ण वर्ग है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा दो सौ पच्चीस और उनतीस हज़ार आठ कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख अंठानवे हज़ार एक सौ सोलह, यानी कि ऑप्शन एक और ऑप्शन दो ये आपका उत्तर है। सवाल नंबर तेरह देखिए, निम्नलिखित में से कौन से त्रिक पाइथागोरीय है? पाइथागोरीय को पाइथागोरस बोलते हैं, ये हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो इसमें देखिए आपको चार ऑप्शन है, इसमें से आपको चेक करना है कि कौन-कौन पाइथागोरस ट्रिक है, ठीक है। तो आइए इस सवाल को हम सॉल्व करते हैं। देखिए पाइथागोरीय ट्रिक क्या होते हैं ये हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। अगर आप कॉन्सेप्ट वाली वीडियो को नहीं देखे हैं तो पहले आप जा कर के देखिए कि पाइथागोरस ट्रिक किसे कहते हैं, क्या होता है। अगर आप ये जानते हैं तो जितने भी सवाल दिए गए हैं इसको बहुत ही आसानी से बना लेंगे, ठीक है। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि पहले आप उस वीडियो को देखिए जिसमें हम पाइथागोरस ट्रिक के बारे में बताए हैं, ठीक है। तो देखिए सवाल को हम यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है। सवाल नंबर तेरह, तेरह का पहला, इसमें आपको दिया हुआ है दो कौमा दो कौमा तीन, ठीक है। और ये पाइथागोरस है कि नहीं ये आपको चेक करके बताना है। तो देखिए हम आपको पाइथागोरस जब पढ़ा रहे थे तो बताए थे कि आपको तीन प्राकृतिक संख्या दिया हुआ रहेगा, ठीक है। देखिए तीन सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है और बाकी ये दोनों क्या है, तीन से छोटी प्राकृतिक संख्या है। तो हम क्या करते हैं कि पहले जो दो छोटी प्राकृतिक संख्या रहता है इसका वर्गों का योग निकालते हैं। तो देखिए दो का वर्ग प्लस दो का वर्ग, ठीक है, ये दोनों का हम वर्ग निकाल के दोनों को जोड़ रहे हैं। तो दो का वर्ग होता है चार प्लस दो का वर्ग होता है चार। तो देखिए चार और चार को हम जोड़ेंगे तो आठ होगा। फिर देखिए तीन है तो इसका भी वर्ग निकालिए, तो तीन का वर्ग होगा तीन गुना तीन यानी कि नौ। तो देखिए इसका मान और इसका मान दोनों का मान बराबर है कि नहीं है। तो हम देख रहे हैं कि दो का वर्ग प्लस दो का वर्ग, इसका मान और तीन का वर्ग इसका मान, ये दोनों का मान बराबर नहीं है। देखिए इसका मान आया है आठ और इसका मान है नौ, तो आठ और नौ ये दोनों बराबर नहीं है। तो अगर ऐसा कंडीशन आए कि ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्गों के योग के बराबर नहीं हो, तो हम कहेंगे कि ये जो दिया हुआ है ट्रिक ये पाइथागोरस नहीं है, यानी कि ये ट्रिक जो है ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं है, ठीक है। अगर इसका मान और इसका मान बराबर हो जाता तब ये पाइथागोरस ट्रिक कहलाता, अगर बराबर नहीं है तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं है। तो यही होता है पाइथागोरस ट्रिक, ठीक है। तीन आपको प्राकृतिक संख्या दिया हुआ रहेगा, आपको क्या करना है कि जो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है उसका वर्ग और फिर उससे जो दो छोटी प्राकृतिक संख्या दिया हुआ रहेगा उसका वर्ग निकाल के दोनों को जोड़ दीजिए। जोड़ के देखिए कि इसका मान और इसका मान बराबर है कि नहीं। अगर बराबर है तो पाइथागोरस ट्रिक है, अगर बराबर नहीं है तो पाइथागोरस ट्रिक नहीं है। तो पहला को हम चेक किए तो पता चला कि इसका मान और इसका मान बराबर नहीं है, इसलिए ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं होंगे, ठीक है। दूसरा देखिए, इसमें आपको दिया हुआ है छः, आठ और दस, ठीक है। तो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या दस है, तो इसको अलग वर्ग करके निकालेंगे और इससे छोटी देखिए ये है और ये है, तो ये दोनों का वर्ग निकालते हैं। देखिए छः का वर्ग प्लस आठ का वर्ग, ये दोनों प्राकृतिक संख्या का वर्ग निकाल के जोड़ देंगे, ठीक है। तो छः का वर्ग होता है छत्तीस प्लस आठ का वर्ग होता है चौंसठ, तो छत्तीस और चौंसठ इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा सौ। फिर देखिए बड़ी प्राकृतिक संख्या दस है तो इसका भी वर्ग निकालते हैं, यानी कि दस गुना दस सौ। तो देखिए इसका मान और इसका मान ये दोनों क्या है, बराबर है, यानी कि छः का वर्ग और आठ का वर्ग का योगफल का मान दस के वर्ग के बराबर है। तो अगर ऐसा कंडीशन आ रहा है तो हम कहेंगे कि ये जो ट्रिक दिया हुआ है ये पाइथागोरस है, ठीक है, यह पाइथागोरस ट्रिक है, यानी कि दूसरा पाइथागोरस ट्रिक है, ये सही हो जाएगा। क्योंकि देखिए दो छोटी प्राकृतिक संख्या के वर्गों का योग बड़ी प्राकृतिक संख्या के वर्ग के बराबर है, तो ये पाइथागोरस ट्रिक है। अगला देखिए तीसरा, इसमें दिया हुआ है एक एक एक, ठीक है, तीन प्राकृतिक संख्या दिया हुआ है और कह रहा है कि बताइए कि ये पाइथागोरिय ट्रिक है कि नहीं है। तो हम जांच कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे तीनों ये जो ट्रिक दिया हुआ है ये तीनों समान है, ठीक है, जबकि समान नहीं होना चाहिए। पाइथागोरस ट्रिक जो होते हैं वो समान नहीं होते हैं, तीनों सदस्य अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं होंगे। देखिए पाइथागोरस ट्रिक नहीं होंगे, ठीक है। अगर आपको विश्वास नहीं होता है तो इसको सॉल्व करके भी देख लीजिए। देखिए हमको पता ही नहीं चल रहा है इसमें कि कौन बड़ी है और कौन छोटी प्राकृतिक संख्या है, तीनों तो समान है, तो छोटी कौन सी है ये तो पता ही नहीं चल रहा है, तो इसको हम सॉल्व ही नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं है, ठीक है, तीसरा नहीं होगा। चौथा देखिए, इसमें दिया हुआ है एक दो तीन, ठीक है, ये तीन प्राकृतिक संख्या आपको दिया हुआ है और चेक करके आपको बताना है कि ये पाइथागोरस ट्रिक है कि नहीं है। तो सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या तीन है और इससे छोटी दो प्राकृतिक संख्या है एक और दो, तो पहले ये दोनों का वर्ग निकाल के जोड़ेंगे। यहाँ देखिए एक का वर्ग निकालेंगे और दो का वर्ग निकालेंगे, दोनों को जोड़ जोड़ देंगे, ठीक है। तो एक का वर्ग होता है एक जोड़ दो का वर्ग होता है चार, तो एक और चार को जोड़ेंगे तो पाँच होगा। फिर यहाँ देखिए तीन है बड़ी प्राकृतिक संख्या, तो इसका वर्ग निकालते हैं तो तीन का वर्ग होगा नौ। देखिए पाँच और नौ बराबर नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि एक का वर्ग और दो का वर्ग का योगफल का मान तीन के वर्ग के बराबर नहीं है। तो जब इसका मान और इसका मान बराबर नहीं है, इसका मतलब ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं है। पाइथागोरस ट्रिक वही होता है जो इसका मान और इसका मान, ये दोनों का मान बराबर होना चाहिए। अगर बराबर है तो पाइथागोरस ट्रिक है, अगर ये दोनों का मान बराबर नहीं है तो ये पाइथागोरस ट्रिक नहीं कहलाएंगे। तो कौन कौन था जो पाइथागोरस ट्रिक था? तो देखिए तेरह, तेरह में सिर्फ दूसरा जो ऑप्शन है ये आपका सही है, ये पाइथागोरस ट्रिक है, बाकी ये तीनों पाइथागोरस ट्रिक नहीं है।